हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं फिर से हमारे नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हमारे हाथ में है FIVER TEZ. दोस्तों इस FIVER TEZ का यूज हम अपने पशु में कहाँ करते हैं? दोस्तों नाम से ही आपको पता चल जा रहा होगा, FIVER TEZ, फीवर का मतलब होता है बुखार। दोस्तों जहाँ पे भी आपके पशुओं में गाय भैंस भेड़ बकरियों में बुखार जैसी समस्या होती है, आप वहाँ पे इस FIVER TEZ का यूज अपने पशुओं में करा सकते हैं। दोस्तों मुख्य रूप से बुखार बुखार की पहचान कैसे होती है, पशुपालक बुखार की पहचान कैसे कर सकते हैं, जब मैं आपको बताऊंगा, फिर बताऊंगा आप इसकी एमआरपी क्या है, इसको देना कैसे है, सारी जानकारी आपको देने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों यह एक होम्योपैथ मेडिसिन है। आपके पशु में किसी भी प्रकार की साइड इफेक्ट नहीं होगी इस FIVER TEZ को देने से। पशु गाभिन है तो भी दे सकते हो, अगर गाभिन नहीं है तो भी दे सकते हो। तो इसे हम कैसे पहचानेंगे कि हमारे पशु को फीवर हुआ होगा? दोस्तों सबसे पहले फीवर की जो पहचान होती है, पशु की जो कान होता है वह कान अगर आप हाथ से टच करते हो तो कान पशु का गर्म रहता है। तो इस प्रकार से हम पहचान सकते हैं पशु की को बुखार है या नहीं। उसके साथ साथ पशु के नाक से आपने देखा होगा, नाक से या मुंह से पानी गिरता है, बूंद बूंद पानी गिरता है। पशु जो है हमेशा गर्दन नीचे झुका रहती है। पशु की जो आँख होती है वह लाल हो जाता है, आँख की जो पुतलियाँ होती हैं वह लाल हो जाती हैं। इस प्रकार से हम पहचान सकते हैं हमारे पशु को बुखार है। यह एक पशुपालक के लिए ट्रिक है। बाकी डॉक्टर लोग तो थर्मामीटर द्वारा पहचान सकते हैं, चेक करने के द्वारा आप इसे दीजिएगा। लेकिन अगर आप एक पशुपालक हैं, आपको नहीं पता है, तो आप इस प्रकार से पता कर सकते हो। तो आपने देखा होगा कभी-कभी पशु को बुखार हो जाता है, बुखार होता है, बुखार जाता है फिर आ जाता है, या फिर कभी बुखार कम होता है कभी बढ़ जाता है, या फिर जहाँ पे आपने देखा होगा पशु का टेम्परेचर माइनस हो जाता है, तो वहाँ पे भी आप इस FIVER TEZ का यूज अपने पशु में करा सकते हैं। उसके साथ साथ अगर आपकी पशु को फीवर हो जाता है तो आपकी पशु चारा पानी खाना पीना एकदम से बंद कर देती है। अगर आप इसे देते हो तो 24 घंटे के अंदर आपकी पशु चारा पानी पे आ जाएगी, चारा पानी अच्छे से खाना पीना लगेगी। अगर बुखार से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या है दोस्तों, बुखार के साथ साथ यह दर्द में भी काम करता है। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है सभी प्रकार के दर्द और बुखार के लिए, यानी जहाँ पर भी पशु को दर्द भी हो वहाँ पर भी काम करेगा, जहाँ पे बुखार हो वहाँ पर भी काम करेगा। लेकिन अक्सर आपने देखा होगा जहाँ पे पशु को बुखार होता है वहाँ पे पशु को ऑटोमेटिक दर्द होता है, जिसके कारण पशु चारा पानी खाना बंद कर देती है। अगर आप इसे देते हो तो पशु के शरीर में कहीं पर भी किसी भी बॉडी पार्ट में दर्द होगा तो दर्द को भी आराम मिल जाएगा और बुखार भी ठीक हो जाएगा। आपको देना है 30 बूंद सुबह और 30 बूंद शाम देना है, और भेड़ बकरियों में 15 बूंद सुबह 15 बूंद शाम देना है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।